So hello everyone, this is Ankit, welcome back to my channel. Special video आप सभी के लिए। अगर आपको Navik बनना है तो पढ़ाई कितनी चाहिए, उम्र कितनी चाहिए और लंबाई कितनी चाहिए, ये तीन चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। इसके अलावा आपके जो भी क्वेश्चन हैं आप कमेंट बॉक्स में छोड़ देना, लेकिन क्वेश्चन जो है वो अच्छे से लिखा करिए। काफ़ी लोग क्वेश्चन गलत लिखते हैं, इसके बाद रिप्लाई उनको नहीं मिल पाता है। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन पे चेक करना, टेलीग्राम चैनल का लिंक है। आप सभी से रिक्वेस्ट है टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे हम काफ़ी सारी चीज़ें करते रहते हैं। हर वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको टेलीग्राम पे ज़रूर मिलेगा। तो चलिए देखते हैं, अगर आपको Navik बनना है तो आपकी पढ़ाई जो है वो कितनी होनी चाहिए। तो पढ़ाई की बात कर लेते हैं। तो देखिए, Navik तीन पोस्ट है आपकी, जनरल ड्यूटी, Navik डोमेस्टिक ब्रांच और यांत्रिक की। सो अगर आपको जनरल ड्यूटी के लिए अप्लाई करना है तो इसके लिए जो पढ़ाई चाहिए वो कितनी चाहिए, तो सिंपली आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए, टेन प्लस टू पास होना चाहिए विथ मैथ एंड फिजिक्स। ये जो दो सब्जेक्ट्स हैं आपके, मैथ और फिजिक्स, ये कंपलसरी हैं। अगर ये सब्जेक्ट्स नहीं हैं तो आप जीडी के लिए अप्लाई नहीं कर पाओगे। परसेंटेज कितने चाहिए, टेन प्लस टू मतलब ट्वेल्थ में, तो परसेंटेज यहाँ पे नहीं दिया गया है। अगर आप ट्वेल्थ में पास हो, कितने भी नंबर हैं आपके मैटर नहीं करता है, लेकिन सब्जेक्ट जो है वो मैथ एंड फिजिक्स है, तो आप सिंपली जीडी के लिए अप्लाई कर पाओगे। ये चाहिए आपके जीडी के लिए पढ़ाई। दूसरा है आपका डोमेस्टिक ब्रांच डीबी। तो डीबी के लिए जो पढ़ाई चाहिए मिनिमम वो आपकी टेंथ पास होना चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट से किसी भी बोर्ड से मैटर नहीं करता है। अगर आप टेंथ पास हो किसी भी बोर्ड से किसी भी सब्जेक्ट से, देन सिंपली आप डीबी के लिए एलिजिबल हो, डीबी के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो आपने देखा जीडी के लिए क्या पढ़ाई चाहिए और डीबी के लिए क्या पढ़ाई चाहिए। आई थिंक डाउट नहीं होगा। थर्ड नंबर पे आपका यांत्रिक। सो यांत्रिक के लिए आप पढ़ाई देख लीजिए, मिनिमम जो है वो आपका टेंथ पास होना चाहिए। इसके अलावा आपके पास डिप्लोमा आना चाहिए इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स या टेलीकम्युनिकेशन रेडियो पावर में, जिसका ड्यूरेशन जो है वो आपका होना चाहिए तीन से चार साल, सॉरी तीन या चार साल। तीन साल का है तो ठीक है, चार साल का है तो भी ठीक है, जो कि अप्रूव्ड होना चाहिए ए आई सी टी सी से। साथ में एक और ऑप्शन दिया है आपके यांत्रिक के लिए, टेंथ एंड ट्वेल्थ पास। साथ में आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए इलेक्ट्रिकल का, मैकेनिकल का, इलेक्ट्रॉनिक्स का, टेलीकम्युनिकेशन रेडियो पावर, और जो इंजीनियरिंग का ड्यूरेशन है वो आपका दो साल है या तीन साल है, और वो जो डिप्लोमा है वो आपका ए आई सी टी ई से अप्रूव्ड होना चाहिए। तो सिंपली ये है कि टेंथ पास हो अगर आप, तो आपके पास डिप्लोमा होनी चाहिए इन ट्रेड्स में, साथ में उसका जो ड्यूरेशन है वो आपका तीन साल या फिर चार साल होना चाहिए। लेकिन अगर आप टेंथ के साथ ट्वेल्थ भी पास हो तो ये जो ट्रेड्स हैं इनका जो डिप्लोमा है, इसका जो ड्यूरेशन है वो दो साल हो या तीन साल है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। तो यहाँ पे आपने देखा नाविक जीडी जनरल ड्यूटी के लिए जो पढ़ाई चाहिए, नाविक डीबी के लिए जो पढ़ाई चाहिए और यांत्रिक के लिए जो पढ़ाई चाहिए। आई होप चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट जो है वो है आपकी उम्र। आपकी उम्र क्या होनी चाहिए नाविक बनने के लिए। उससे पहले मैं एक इंपॉर्टेंट बात करना चाहूँगा Coast Guard Navik DB और जीडी के लिए, यांत्रिक के लिए तो नहीं लेकिन डीबी और जीडी के लिए इसकी तैयारी के लिए बेस्ट टेस्ट सीरीज है ये ऑनलाइन टेस्ट सीरीज है परीक्षा app पर। गूगल प्ले स्टोर पे आपको परीक्षा नाम की एप्लीकेशन मिलेगी, आप सर्च करिए। अगर आप न्यू कैंडिडेट हैं तो इसको Download कर लीजिए। Download करके नंबर डालिएगा, रजिस्टर करिएगा, डिफेंस सेक्शन सेलेक्ट करना, आपको काफ़ी सारे सेक्शन मिलेंगे, रेलवे, एसएससी सारे, तो आपको डिफेंस सेक्शन सेलेक्ट करना है। जब डिफेंस सेक्शन सेलेक्ट करके आप होम पेज पे जाओगे तो आपको नीचे से तीसरे नंबर पे टेस्ट वाले सेक्शन पे आपको Coast Guard के लिए जो टेस्ट सीरीज है वो मिल जाएंगी। तो जो भी आपको टेस्ट सीरीज चाहिए, डीबी का चाहिए या फिर जीडी का चाहिए, तो उन टेस्ट सीरीज पे आपको क्लिक करना है। परचेज़ करते वक्त एक कोड का ऑप्शन आएगा, तो ये कोड है आपका INDIANV50, I N D I A N V fifty, Indian V fifty ये कोड डाल दोगे तो जो भी उसका प्राइस है उसमें आपको पचास परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर वो टेस्ट सीरीज आपको तीन सौ रुपये की है तो आपको डेढ़ सौ रुपये मिल जाएगी। अगर ढाई सौ की है तो एक सौ पच्चीस रुपये में टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएंगी। ये बहुत अच्छी टेस्ट सीरीज होती हैं, लेटेस्ट टेस्ट सीरीज होती हैं, हर बार एग्जाम में अपडेट करी जाती हैं। इनसे क्वेश्चंस भी आपके एग्ज़ाम में आते हैं। जिस तरीके से आप एग्ज़ाम में बैठोगे ऑनलाइन एग्ज़ाम देने के लिए, उससे पहले आपको यहाँ एग्ज़ाम देना पड़ेगा, बिल्कुल सेम फीलिंग आएगी। तो डिस्क्रिप्शन में आपको परीक्षा app की लिंक दे दूंगा, कोड भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, देख लेना। चलिए देखते हैं कि आपकी उम्र क्या होनी चाहिए नाविक बनने के लिए। सो आपकी जो उम्र होनी चाहिए वो होनी चाहिए अठारह साल से बाईस साल। अगर आपकी उम्र अठारह साल से बाईस साल है, मिनिमम अठारह साल मैक्सिमम बाईस साल, तो आप नाविक बन सकते हो। डीओबी देख लीजिए, date of birth, domestic branch and Yantrik की जो डीओबी है वो ये है कि जो कैंडिडेट है, जैसे आप है तो आपका जो जन्म है वो एक अगस्त दो हज़ार से लेकर इकतीस जुलाई दो हज़ार चार के बीच में होना चाहिए। ये दोनों डेट भी इंक्लूड है। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ एक अगस्त दो हज़ार है तो भी आप एलिजिबल हो, अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ इकतीस जुलाई दो हज़ार चार है तो भी आप एलिजिबल हो। या फिर इन दोनों के बीच में कोई भी डेट, जितनी सारी डेट्स आती हैं उनमें से कोई भी डेट है तो आप उसके लिए एलिजिबल हो।
यहाँ पे डोमेस्टिक ब्रांच डीबी के लिए जो डीओबी रखी गई वो रखी गई 1 अक्टूबर 2000 से लेकर 30 सितंबर 2004। ये दोनों डेट भी इंक्लूड हैं। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ 1 अक्टूबर 2000 है या फिर 30 सितंबर 2004 है तो ये तो भी आप एलिजिबल हो, या फिर इन दोनों के बीच में अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ आती है तो आप एलिजिबल हो, आप फॉर्म डाल सकते हो। नोट दिया हुआ है, रिलैक्सेशन दिया हुआ है, अपर एज रिलैक्सेशन है यहाँ पे। 5 साल का है एस सी एस टी के लिए, 3 साल का है ओ बी सी नॉन क्रीमी के लिए। सो, यहाँ पे आपने जाना नाविक बनने के लिए पढ़ाई क्या चाहिए, <clears throat> साथ में आपने ये भी जाना कि उम्र क्या चाहिए। अब बात करते हैं Height की, कि आपकी Height कितनी होनी चाहिए। इस वीडियो में हम सिर्फ तीन ही चीज़ें बात करने वाले हैं। सो लास्ट थिंग है आपकी Height. तो जो मिनिमम आपकी Height होनी चाहिए गाइज वो 150 सेंटीमीटर होनी चाहिए, 157 सेंटीमीटर, 157 सेंटीमीटर आपकी मिनिमम Height होना चाहिए। इससे कम है तो आप एलिजिबल नहीं हो, आप नाविक नहीं बन सकते। लेकिन कुछ राज्यों में अगर आपकी 157 से भी कम है तो आप उसके लिए एलिजिबल हो। देखिए कैसे, Height standards may be reduced by up to 5 centimetres, 5 centimetre तक घटाई जा सकती है। For candidates having domicile of, जो कैंडिडेट असम के हैं, नागालैंड के हैं, मिज़ोरम के हैं, मेघालय के हैं, अरुणाचल प्रदेश के हैं, मणिपुर के हैं, त्रिपुरा के हैं, गढ़वाल के हैं, सिक्किम के हैं, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड के हैं, तो इन जगहों के जो कैंडिडेट्स हैं उनकी जो Height है 157 सेंटीमीटर में से 5 सेंटीमीटर तक घटाई जा सकती है, मतलब 152 सेंटीमीटर। अगर आप लक्षद्वीप से हैं तो 2 सेंटीमीटर तक घटाई जा सकती है, मतलब 155 सेंटीमीटर Height अगर आपकी है, लक्षद्वीप से है आप, तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। तो इस वीडियो में आपने जाना कि नाविक बनने के लिए पढ़ाई क्या चाहिए, उम्र क्या चाहिए और जो Height है वो क्या चाहिए। I hope ये तीनों चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। मैंने बहुत आराम से चीज़ों को समझाया है। बीच में आपको बताया था परीक्षा app के बारे में। So this is the most important application, ये आपको सिलेक्शन दिला सकती है।
क्योंकि अगर आप जीडी का फॉर्म भर रहे हो तो जीडी का जो सेक्शन सेकेंड होगा वो 30 मिनट में आपको 50 क्वेश्चन करने होंगे। 25 आपके मैथ के होंगे, 25 आपके फिजिक्स के होंगे जो कि ट्वेल्थ लेवल के होंगे। तो ये 30 मिनट में तभी आप कर पाओगे जब बहुत ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस होगी। प्रैक्टिस ऑफलाइन नहीं करनी है, आपको पेन लेके नहीं बैठना है, क्योंकि आपको पेपर तो ऑनलाइन देना है, तो आपको ऑनलाइन प्रैक्टिस करनी है। सो ऑनलाइन प्रैक्टिस करने के लिए आप परीक्षा ऐप डाउनलोड करो। इसके बाद यहाँ पे test series, latest test series है, कुछ पुरानी टेस्ट सीरीज भी पड़ी होंगी पिछले एग्जाम की, तो वो भी परचेज़ कर लेना, जिससे आपकी ज़्यादा प्रैक्टिस होगी। और सारी टेस्ट सीरीज आप लगा डालो, आपकी जो प्रैक्टिस है वो बहुत अच्छी हो जाएगी। अगर सब कुछ अच्छा रहा, एग्ज़ाम भी अच्छा गया, तो सिलेक्शन आपका हो जाएगा। क्योंकि आपको आपको खुद ही दिख रहा है मौके नहीं मिल रहे, नेवी मौका नहीं दे रहा है, एयरफोर्स मौके नहीं दे रहा है, Coast Guard ये जो आपको मौका दे रहा है, आपके कितने भी परसेंटेज है आपको एग्जाम में बुला रहा है।